जंगली श्वापदों का इंसानी बस्तियों में शिरकत करना कोई नई बात नहीं है। अब तक कई बार इस तरह की घटनाओं से इंसान दहशत के माहौल में रह चुका है और अब मुरुड तालुका अंतर्गत नांदगांव और आसपास के परिसर के नागरिक बाघ के अस्तित्व से खौफजदा है। वर्तमान हालातों में मानव जंगली प्राणियों के आवास पर अतिक्रमण करने लगा है, जिसकी वजह से जंगली जीव इंसानी बस्तियों का रुख करने लगे हैं। रिहायशी इलाकों में घुसकर वन्य जीवों ने इंसानों पर हमला करने की कई घटनाएं हमने देखी हैं, मगर फिर भी कंक्रीट के जंगलों का निर्माण करने के लिए हम प्राकृतिक जंगलों का विनाश कर रहे हैं और यही वजह है कि जंगल में रहने वाले बाघ या शेर जैसे हिंस्र पशु मानवीय बस्तियों का सहारा ले रहे हैं। एक ऐसे ही बाघ ने मुरुड का रुख करने की आशंका जताई जा रही है, क्योंकि मुरुड तालुका अंतर्गत नांदगांव के समुद्री तट की रेत में बाघ के पंजों के निशान पाए गए हैं। जब नांदगांव के कुछ ग्रामवासी बृहस्पतिवार को समुद्र किनारे टहल रहे थे, तब उन्हें यह बाघ के पंजों के निशान मिले। इस घटना से पूरे परिसर में भय का वातावरण है, क्योंकि इसी परिसर में विश्वविख्यात फणसाड़ अभयारण्य है, जिसमें से निकलकर इससे पहले भी कई बार इन हिंस्र पशुओं ने मानवीय बस्तियों में घुसकर दहशत का माहौल पैदा किया है। बहरहाल वन विभाग को इस घटना की जानकारी दी गई है। ऐसे में इस बाघ को ढूंढना वन विभाग के अधिकारियों के सामने बहुत बड़ी चुनौती है। वीडियो जर्नलिस्ट शुभम के साथ कर्नाला टीवी के लिए साहिल रेलेकर की रिपोर्ट।